Namaskar Dosto, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो हमारा inverter के बारे में है। दोस्तों इसके पहले मैंने inverter के wiring के बारे में ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, लेकिन उस वीडियो को देखने के बाद आपके माइंड में थोड़ा सा डाउट और कन्फ्यूजन आ गया था। उसी डाउट और कन्फ्यूजन को क्लियर करने के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक रूम है। इस रूम में आप देख सकते हैं कि दो पावर सॉकेट और एक स्विच बोर्ड है। अब ये जो पावर सॉकेट है इसका इस्तेमाल इस वॉशिंग मशीन को चलाने के लिए किया जा रहा है और यहाँ पे एक स्पेयर में हमारे पास पावर सॉकेट है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास एक स्विच बोर्ड है। अब ये जो स्विच बोर्ड है इसमें तीन स्विच है और तीनों स्विच के द्वारा हमारा जो बल्ब, फैन और ये सॉकेट है उसको कंट्रोल किया गया है। अब यदि हमें इस रूम में inverter का कनेक्शन करना है तो हमें चाहिए एक inverter और एक बैटरी। दोस्तों ये जो बैटरी है वो क्या करता है, पावर सप्लाई को स्टोर करके रखता है और ये जो हमारा inverter है वो क्या करता है, डीसी पावर सप्लाई को एसी में कन्वर्ट करता है। अब ये जो हमारा inverter है उसके कुछ और बेनिफिट हैं, जैसे कि यही inverter हमारा इस बैटरी को चार्ज करेगा, उसके साथ साथ में इस inverter में एक चेंज ओवर स्विच भी होता है। इसके बारे में आपको आगे बताऊंगा। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा inverter होता है इसमें तीन केबल होते हैं, एक तो रेड केबल, दूसरा ब्लैक केबल और एक ये वाली केबल। तो इन सभी केबलों को किस प्रकार से कनेक्शन करेंगे एक बार समझ लीजिए। ये जो रेड केबल होता है उसको हमें इस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना होता है और ये जो ब्लैक केबल है उसको हम बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों देखिएगा, ये जो केबल है ये हमारा चार्जिंग केबल होता है, यानी कि इस inverter को एसी पावर सप्लाई देने के लिए हम इस केबल का इस्तेमाल करते हैं। तो इस inverter को पावर सप्लाई देने के लिए हम यहाँ पे एक थ्री पिन प्लग टॉप का इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा केबल है उसको ले जाके इस प्लग टॉप के साथ कनेक्शन कर देते हैं। दोस्तों ये जो हमारा प्लग टॉप है इसमें तीन पिन होता है, एक तो हमारा अर्थिंग के लिए, दूसरा फेस के लिए और तीसरा न्यूट्रल सप्लाई के लिए। दोस्तों लास्ट वीडियो में आप लोगों ने कमेंट करके पूछे थे कि सर ये जो हमारा inverter है उसको अर्थिंग किस प्रकार से मिलेगा। दोस्तों देखिए, ये जो हमारा प्लग टॉप है उसको हमें इस सॉकेट में कनेक्ट करना पड़ता है। अब जब हम इस प्लग टॉप को इस सॉकेट में कनेक्ट करते हैं तो क्या होता है, जो फेस सप्लाई, न्यूट्रल सप्लाई और जो अर्थिंग है वो इस inverter में चली जाती है। अब ये जो हमारा वायर है यानी कि केबल है, इसका जो ग्रीन वायर होती है उसको हम इस inverter के बॉडी के साथ कनेक्ट करते हैं, जिससे क्या होता है जो अर्थिंग है वो यहाँ से निकल के इस inverter के बॉडी में चली जाती है। इसीलिए इस inverter को हमें अलग से अर्थिंग देने की ज़रूरत नहीं पड़ता। तो आई होप कि जो आपका डाउट था कि inverter को हम अर्थिंग क्यों नहीं कनेक्ट किए वो क्लियर हो गया होगा। दोस्तों अब हमें इस inverter के द्वारा आउटपुट पावर सप्लाई लेना है। तो आउटपुट पावर सप्लाई हमें इस सॉकेट के द्वारा मिलता है, यानी कि ये जो हमारा सॉकेट है इसका जो दाहिना पिन है उसमें हमें फेस सप्लाई मिलता है और जो बाएं वाला पिन होता है उसमें हमें न्यूट्रल सप्लाई मिलता है। ठीक है दोस्तों, तो हमें क्या करना होता है यहाँ पे समझ लीजिए।
हमें क्या करना है कि यहाँ से पावर सप्लाई लेना है तो एक प्लग टॉप का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसी प्लग टॉप को यहाँ पे कनेक्ट करके हम पावर सप्लाई को लेके जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज़ समझ लीजिए, जो हमारा inverter होता है उसको हम कम लोड वाले इक्विपमेंट को चलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि हमारा बल्ब हो गया, फ़ैन हो गया, सॉकेट हो गया, इस प्रकार के इक्विपमेंट को चलाने के लिए हम inverter का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों ये जो हमारा inverter होता है उसके द्वारा हम वॉशिंग मशीन को चलाते नहीं हैं, क्योंकि ये जो हमारा वॉशिंग मशीन है वो ज़्यादा लोड लेता है। अब यदि आप इस मशीन को inverter के द्वारा चलाना चाहते हैं तो आपका जो बैटरी है उसका कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होना चाहिए। इसलिए हम क्या करते हैं, जो हमारे घर में कम लोड वाली इक्विपमेंट है उसको चलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा स्विच बोर्ड है, यदि इस स्विच बोर्ड में हमें inverter का पावर सप्लाई के द्वारा कनेक्शन करना है तो हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा स्विच बोर्ड में इनकमिंग पावर सप्लाई आई थी फेस वाली, यानी कि जो हमारा मेन पावर सप्लाई आई थी इस स्विच बोर्ड में, उसको हमें रिमूव करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, ये जो वायर यहाँ से लूप किए थे उसको रिमूव कर देंगे। अब ये जो हमारा स्विच बोर्ड है इसको फेस सप्लाई नहीं मिल रहा है। अब हमें क्या करना होता है कि ये जो हमारा प्लग टॉप है इसमें से जो दाहिना पिन है यानी कि ये वाली, इस पिन से हम एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इसको ले आके किसी भी एक स्विच के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब यहाँ पे दोस्तों देखिएगा, यहाँ पर हमने एक वायर के द्वारा सभी स्विच को इनकमिंग पावर सप्लाई दे दी है। अब इसके आउटगोइंग पावर सप्लाई को हम किसी प्रकार का चेंजेस नहीं करते हैं, पूरा सेम टू सेम रहेगा। दोस्तों यहाँ पे हमारा जो inverter का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया है। दोस्तों यहाँ पे आपके माइंड में एक डाउट आ रहा होगा कि सर आपने यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन तो किए नहीं और आप बोल रहे हैं कि आपका जो inverter का कनेक्शन है वो कंप्लीट हो गया। दोस्तों इसी प्रकार का कन्फ्यूजन आपके माइंड में लास्ट वीडियो में भी आया था। उस वीडियो में आप लोगों ने कमेंट किए थे कि सर आपने न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन करना भूल गए, सर आपने न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन नहीं किया तो कैसे हमारा जो बल्ब है और फैन जो है वो कैसे वर्क करेगा। सर यहाँ पे यदि हमारा जो मेन पावर सप्लाई है वो फेल हो जाता है तो किस प्रकार से हमारा बल्ब फैन वर्क करेगा। सेम टू सेम क्वेश्चन था दोस्तों आपने किए थे कि सर आपने जो न्यूट्रल सप्लाई है वो क्यों यूज नहीं किए। तो एक बात समझ लीजिए दोस्तों, आपको मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर हम न्यूट्रल सप्लाई का यूज क्यों नहीं किए। दोस्तों ये जो हमारा inverter का न्यूट्रल सप्लाई होती है यानी कि ये वाला पिन होता है, इस पिन में एक वायर कनेक्ट होता है और उसको ले जाके हमारा जो मेन पावर सप्लाई का न्यूट्रल होता है यानी कि ये जो हमारा मेन पावर सप्लाई की जो न्यूट्रल सप्लाई आई है वो इस पिन के साथ कनेक्ट रहता है। एक बार यहाँ पे डायग्राम के द्वारा समझ लीजिए। ये हमारा inverter है, इस inverter को हमने यहाँ पे फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई दिए हैं। अब ये जो हमारा inverter है इसका आउटपुट पावर सप्लाई हमने यहाँ से लिए है। अब ये जो हमारा फेज सप्लाई है उसको ले जाके हमने इक्विपमेंट को कनेक्ट कर दिया है और जो न्यूट्रल सप्लाई इन इक्विपमेंट को दिया गया है वो डायरेक्ट मेन पावर सप्लाई के द्वारा दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, जो हमारा आउटपुट सॉकेट होता है उस सॉकेट का जो न्यूट्रल टर्मिनल होती है उस टर्मिनल में एक वायर को लूप करके हमारा जो मेन पावर सप्लाई का न्यूट्रल है उसके साथ कनेक्ट किया गया है। यानी कि हमारा जो inverter है उसका जो न्यूट्रल सप्लाई होता है उसको मेन पावर सप्लाई का जो न्यूट्रल सप्लाई है उसके साथ एक कनेक्शन होता है, जिससे क्या होता है जो हमारा मेन पावर सप्लाई का न्यूट्रल और जो inverter का न्यूट्रल है वो कॉमन हो जाती है।
अब यदि आपके घर में जितने भी इक्विपमेंट है उसको कनेक्शन करने के लिए फेज सप्लाई का यूज़ करते हैं और जो मेन पावर सप्लाई का न्यूट्रल है उसका यूज़ करते हैं, तो आपका घर में जितने भी इक्विपमेंट है वो वर्क करेगा, यहाँ पे किसी प्रकार का दिक्कत नहीं आएगा। तो इसीलिए यहाँ पर हम केवल फेज सप्लाई का इस्तेमाल कर रहे हैं। आई होप कि दोस्तों आपके माइंड में जो डाउट था कि सर हमने यहाँ पे, पे न्यूट्रल सप्लाई का यूज़ क्यों नहीं कर रहे हैं, तो वो क्लियर हो गया होगा। दोस्तों लास्ट वीडियो में आप लोगों ने ये भी कमेंट किए थे कि सर हमारा जो बैटरी है वो कैसे चार्ज होगा और जो हमारे बल्ब और फैन है वो क्या नॉर्मल पावर सप्लाई के द्वारा वर्क करेगा कि नहीं करेगा। तो दोस्तों इसको समझने के लिए एक बार जो हमारा inverter है उसके फंक्शन के बारे में समझ लीजिए। यहाँ पर जो हमारा प्लग टॉप है इसको हमें हमेशा इस सॉकेट के साथ कनेक्ट करके रखना है और ये जो हमारा स्विच है वो हमेशा ऑन होना चाहिए। अब यहाँ पे क्या होता है, ये जो हमारा फेज सप्लाई है यानी कि मेन पावर सप्लाई वो यहाँ से फ्लो होते हुए इस inverter को चला जाएगा। अब ये जो हमारा inverter है वो क्या करता है, एसी पावर सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करेगा और डीसी में कन्वर्ट करने के बाद इस बैटरी को दे देगा, जिससे क्या होता है यदि हमारा बैटरी डिस्चार्ज है तो वो चार्ज हो जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, यदि आपका जो मेन पावर सप्लाई है तो आपका जो बैटरी है वो वर्क नहीं करेगा, यानी कि बैटरी से पावर सप्लाई लिया नहीं जाएगा। यानी कि हमारा जो inverter है उसके अंदर एक बाईपास स्विच होता है, यानी कि चेंज ओवर स्विच होता है। वो क्या करता है, यदि आपके घर में मेन पावर सप्लाई है तो क्या करेगा कि हमारा जो बैटरी है उसको स्टैंड बाई में रखेगा और ये जो हमारा inverter है वो क्या करता है, पावर सप्लाई यहाँ से लेगा और उसको क्या करेगा, डायरेक्टली इस आउटपुट टर्मिनल पे दे देगा। यानी कि पावर सप्लाई यहाँ से आते हुए सीधे इस सॉकेट में चली जाएगी और सॉकेट के द्वारा इस स्विच बोर्ड में चला जाएगा। यानी कि हमारा जो बैटरी है वो वर्क नहीं करेगा। अब यदि किसी कारण से आपके घर में जो पावर सप्लाई है वो फेल हो जाता है तो क्या होगा, यहाँ से पावर सप्लाई आना बंद हो जाएगी, जिससे क्या होगा, जो हमारे inverter के अंदर चेंज ओवर स्विच लगा था वो क्या करेगा, पावर सप्लाई को चेंज कर देगा। यानी कि इस बैटरी के द्वारा पावर सप्लाई लेगा और ये जो हमारा inverter है वो इस बैटरी का जो डीसी सप्लाई है उसको एसी में कन्वर्ट करेगा और एसी में कन्वर्ट करने के बाद इस सॉकेट को देगा। अब इस सॉकेट के द्वारा हमने एक वायर को कनेक्ट करके इस स्विच बोर्ड को पावर सप्लाई दे दिए। अब ये जो पावर सप्लाई इस स्विच बोर्ड में आएगा तो क्या होगा, हमारे जो घर में बल्ब, फैन और सॉकेट है वो ऑन हो जाएंगे, यानी कि इसको पावर सप्लाई मिलने लगेगा। आई होप कि दोस्तों आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से हमारा जो बल्ब और फैन है वो नॉर्मल पावर सप्लाई के द्वारा वर्क करेगा और किस प्रकार से बैटरी के द्वारा वर्क करेगा। अब दोस्तों देखिए, अब यदि यहाँ पे आपको दो वायर के द्वारा कनेक्शन करना है, यानी कि आप चाहते हैं कि ये जो हमारा स्विच बोर्ड है इसमें फेज सप्लाई भी लेके जाएं और न्यूट्रल सप्लाई भी लेके जाएं inverter का, तो कैसे करेंगे। तो दोस्तों देखिए, आपको क्या करना होता है कि ये जो हमारा फेज सप्लाई है इसको यहाँ पे रिमूव करना पड़ेगा और जो न्यूट्रल सप्लाई है उसको भी रिमूव करना पड़ेगा। उसके बाद हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा थ्री पिन प्लग टॉप है इसका जो न्यूट्रल पिन होता है उस पिन से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और उसको ले आके इस न्यूट्रल टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद में ये जो हमारा थ्री पिन प्लग टॉप है इसका जो दाहिना वाला पिन होता है उस पिन से हम एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और उसको ले आके हमारा जो स्विच है उसको फेज सप्लाई दे देंगे। यानी कि यहाँ पर हमने क्या किया, ये जो हमारा स्विच बोर्ड है इसको हमने फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई इस inverter के द्वारा कनेक्ट कर दिए।
अब दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, यदि आप आपके स्विच बोर्ड में inverter के द्वारा फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई दे रहे हैं तो आपका जो मेन पावर सप्लाई है उसको यहाँ पे कनेक्ट नहीं करना है। आपका जो मेन पावर सप्लाई है और जो inverter का पावर सप्लाई है वो आपस में कनेक्ट नहीं होना चाहिए। यदि आप यहाँ पे दोनों पावर सप्लाई को कनेक्ट कर देते हैं तो वहाँ पे एक शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, आपके घर में जितने भी wiring है सब के सब जल जाएंगे। तो यहाँ पे केवल हमें एक पावर सोर्स का इस्तेमाल करना होता है। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा बल्ब और जो फैन है, यदि इनमें से केवल हमें बल्ब को inverter के द्वारा कनेक्शन करना है और ये जो हमारा फैन है उसको यदि हमें मेन पावर सप्लाई के द्वारा चलाना है तो किस प्रकार से कनेक्शन करेंगे दोस्तों, यदि आप सीखना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक ऑलरेडी Video बनाया हूँ, उस Video को आप देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ पर क्लिक करके उस Video को देख लीजिएगा। अब दोस्तों यदि आपके पूरे घर में inverter का कनेक्शन करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होता है कि आपका जो मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड होता है उसमें inverter का कनेक्शन करना होता है। दोस्तों यदि आप सीखना चाहते हैं कि किस प्रकार से हम मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में inverter का कनेक्शन करेंगे तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक Video बनाया था, उस Video को आप देख सकते हैं। उस Video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके उस Video को देख सकते हैं। I hope कि दोस्तों आपके जितने भी डाउट हैं सब के सब क्लियर हो गया होगा। दोस्तों यदि आपको ये Video पसंद आए तो प्लीज़ इस Video पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस Video को देखने के लिए धन्यवाद।